लखनों से हमारे साथ हमारे समबाद आता जुड़े हैं सिमाग। सबसे पहले जहांसी का रुख करेंगे, SSJ हमारे साथ हमारे समबाद आता है। ऐसे जहांसी के अगर बात की जाए तो कैसे हालात यहां पर बने हुए हैं और अस्पतालों में क्या यहां पर मरीजों को बेड नसीब हो पा रहा है? जबाब नहीं मिलता है लेकिन आप देख सकते हैं कि मौतों को आंकला जहांसी में बढ़ा है अठारा लोगों की मौत हुए है और जिस तरीके से 910 जो 24 घंटे में केस आये हैं तो कहीं ने कहीं लोगों में डर का माहल बना हुए कई लोग ऐसे हैं जो परिवार में हैं उनको बहरती होना है तो फोन लगाते रहते हैं फोन नहीं उट रहे हैं लेकिन कहीं नहीं कहीं परसासन बादा तो कर रहा है कर रहा है इसके माफ व्यूद भी लेकिन सब दावे खोक लिए दिखाई दे रहे हैं जैए बिल्कुल नएंद अगर मेडिट की बात की जाया तो यहां पर भी लगातार ऐसे ही हालात बने वे अस्पतालों में बेट्स की भारी किलत है और बड़ी ख़बर यह भी निकल करके सामने आ रही है कि कई अस्पतालों में यहां पर ऑक्जियन तक नहीं है क्या कुछ कदम प्र देश की प्रब्लम हो चुकी है और 2400 गंटे यह प्रब्लम अलग अलग जगों पर अलग अलग रूप में मौजूद है मेरे पीछे जो आपको अस्पिताल दिख रहा है इस अस्पिताल में आप से करीब एक घंटे पहले गैस खतम हुई और उसके बाद जो अस्पिताल का उसने एक मैसिज फ्लेस किया तब पता लगा कि यहां पर 40 मरीजों की जान जो है वो आफ़त में पड़ी हुई है बहुत समाचार पर खबर का प्रसारल किये जाने के बाद जिलाप प्रसासन ने इसका संग्यान लिया और पांच केबल मात्र पांच जो ऑक्सिजन सेलेंडर नहीं हो पाई अलगए लगए अस्पितालों में यही सारी दिक्कते बनी हुई है कल निव्ट्यूमा अस्पिताल में पांच लोगों की मौत हुई और यह बताए गया पर जनों के दूआरा कि ऑप्सिजन वहिया नहीं ती इसलिए उनकी मौत हुई लेकिन प्रबंदन और क प्रशासन की और से बंद कर दी गई है लोग खड़े हुए हैं दो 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 दिन से लाइन लगाए लेकिन उनको अक्सीजन नहीं मिल पा रहा है किसी भी परिस्टती में अगर आप मौत के मुझे खड़े हुएं तब भी आपको अक्सीजन नहीं मिलेगा इस तरह के हालात यहां पर हो चुके हैं सबसे बड़ी दिक्कत उन कोवेट नोन कोवेट मरीजों के सामने भी है जिनको अक्सीजन की जरूवत रहती है जैसे अस्तिमा का मरीज है आप जानते हैं को वो बिना लोगों के सिलेंडर पर रोक लगाई हुई है दूसरी सबसे बड़ी बात है कि यहां पर जितनी जरूवत है सेहर को सेहर के मरीजों को पश्ची मुत प्रदेश से आने वाले सभी जिलों के मरीज जो यहां पर भरती है उनको उसके सापे चमाहज एक चौथाई से भी कम जो लगनास भी हमारे साथ हमारे समबादाता जुड़ गये हैं कही ना कहीं एक बड़ी लापरवाई यहां पर भी देखने को मिल रही है हमारे साथ सिमाब जुड़े में सिमाब कहीं ना कहीं बहुत बड़ी लापरवाई यहां पर देखने को बली है और एक खबर यह भी निक और जो लोग पॉजिटिव नहीं है वो कैसे आउक्सिजन पापा हैं? देखिए आउक्सिजन को लेकर हाहाकार पूरे उत्तर प्रदेश में मचा हुआ है. लखनव भी इससे अचूता नहीं है. आप देख रहें थे लाइने की किस तरह की लाइने लगी हुई यह आउक्सिजन प्लांट के बाहर. यह वो लोग हैं जिनको आउक्सिजन सिलेंडर की जरूरत है. इनके गर में कोई ना कोई बीमार है. जो आउक्सिजन जिसको चाहिए. लेकिन अब एक फर्मान जारी कर दिया गया है जिला प्रशासन की तरफ से. कि अगर कोई भी मरीज के परिजन जो है वो आता है तो वो अपने साथ कोविट की रिपोर्ट लाए. जी. वो तमाम लोग परिशान है इस तरह के. बड़कुल. और दूसरा फर्मान जिलादिकारिक तरफ से जारी किया गया है. प्राइवेट अस्पतालों के लिए. कि अगर प्राइवेट अस्पतालों को आक्सिजन नहीं दिया जाएगा. यानि नौन कोवीट जो अस्पताल हैं. उनको अक्सिजन किसी भी सूरत में नहीं दिया जाएगा. पहले कोवीट अस्पतालों को दिया जाएगा. और अगर कोई अक्सिजन वाला मरीज जिसको दूसरी बीमारी है और अक्सिजन की जरूरत है. वो प्राइवेट अस्पताल में भरती है तो वो क्या करे उससे कहा जा रहा है कि घर से अक्सिजन लेके आओ. अक्सिजन लेने के लिए परिजन लाइन लगा हुए हैं. दो दो तीन तीन दिन से अक्सिजन सिलेंडर के लिए लाइन लगी हुई है. लेकिन oxygen मिल नहीं पार रहा है प्लांट में प्लांट वाले बता रहा है कि liquid नहीं आया है गल मिलेगा परसों मिलेगा इस तरह से लोगों की एक लंबी लाइन है तो ये बेहर दुखत है कि oxygen के लिए लकनाओ जैसे शहर में मारा मारी मची हुई है और जिला प्रशासन लोगों को अक्सीजन महिया नहीं करा पा रहा है मनीश